श्री महालक्ष्मी नमः। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, घर के दक्षिण दिशा में भूल करके भी मत रखना ये चीज़, माता लक्ष्मी हो जाती है नाराज, घर से सुख समृद्धि सदा के लिए चली जाती है। यदि घर में vastu shastra के नियमों का ध्यान रखा जाए तो इसका सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलता है। हिंदू धर्म में दक्षिण दिशा को यम की दिशा कहा जाता है, साथ ही यह पितरों की दिशा भी मानी जाती है। ऐसे में दक्षिण दिशा से जुड़ी जरूरी बातों का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है, वरना व्यक्ति को जीवन में कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ जाता है। वास्तुशास्त्र हिंदू धर्म में सबसे प्राचीन पुराणों में से एक है। वास्तुशास्त्र में दिशाओं का विशेष महत्व बताया गया है। हर दिशा की तरह दक्षिण दिशा भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। इसके साथ ही वास्तुशास्त्र में निहित दक्षिण दिशा के कुछ विशेष नियमों का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। ऐसे में हम आपको बताने जा रहे हैं कि दक्षिण दिशा में किन चीज़ों को रखने से नुकसान हो सकता है। हिंदू धर्म में दिया शुभता का प्रतीक माना जाता है। सबसे पहला है दीपक, इसलिए पूजा पाठ में और तुलसी पर मुख्य रूप से दिया जलाया जाता है। लेकिन वास्तुशास्त्र में माना गया है कि दक्षिण दिशा में कभी भूल करके भी दीपक नहीं जलाना चाहिए, वरना इससे व्यक्ति को कई तरह की दिक्कतों का सामना पड़, करना पड़ जाता है। वास्तुशास्त्र में दिया जलाने के लिए उत्तर दिशा सबसे शुभ मानी जाती है। अमावस्या को छोड़कर के और किसी दिन दक्षिण दिशा में दीपक नहीं जलाना चाहिए। दोस्तों नंबर दो, वास्तुशास्त्र में माना गया है कि दक्षिण दिशा में जूते और चप्पलों को नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को पितृदोष का सामना करना पड़ जाता है। साथ ही दक्षिण दिशा में किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक सामान भूल करके भी नहीं रखना जा चाहिए, ऐसा शुभ नहीं माना जाता। नंबर तीन, इस बात का विशेष ध्यान रखें कि दक्षिण दिशा में कभी भी पूजा घर नहीं होना चाहिए। दक्षिण दिशा में पूजा घर शुभ नहीं माना जाता। वास्तुशास्त्र के अनुसार इस दिशा में पूजा करना शुभ नहीं माना जाता। ऐसा करने से घर में नेगेटिव एनर्जी का संचार होने लगता है, जो व्यक्ति को बुरे प्रभाव दिखाता है। जीवन में कई प्रकार की परेशानी आ जाती हैं। सनातन धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत ही पूजनीय और पवित्र माना गया है। ऐसे में इस बात का ध्यान रखें कि तुलसी का पौधा घर की दक्षिण दिशा में नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को नकारात्मक परिणाम देखने को मिलते हैं और घर में से धन खर्च होना शुरू हो जाता है। जो व्यक्ति इन बातों का ध्यान रखते हैं उनको कभी किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता।
दोस्तों, वास्तुशास्त्र में बताया गया है, घर का पूर्व उत्तर की जो दिशा है सबसे पवित्र मानी जाती है। उत्तर दिशा में भगवान कुबेर का वास होता है और पूर्व दिशा में माता लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। व्यक्ति को इन दिशाओं में भूल करके भी यह चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। जो व्यक्ति इन दिशा में ये चीज़ें रखते हैं उनको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि अगर आपको धन चाहिए, घर में सुख और समृद्धि चाहिए, तो पूर्व और उत्तर की दिशा को हमेशा स्पेस दे करके रखें, यानी खाली रखें। वहाँ पर तुलसी का पौधा लगाएं। तुलसी के पौधे के साथ साथ में वहाँ पर आप सफ़ेद आग का पौधा भी लगा सकते हैं। इससे घर में सुख और समृद्धि का वास होता है। माता लक्ष्मी घर में प्रवेश करती हैं, जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता। वास्तुशास्त्र में सुख समृद्धि के लिए साफ सफाई का खास महत्व बताया गया है। घर के कुछ हिस्से में ऐसे होते हैं जिनका विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए और इनको बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। वास्तुशास्त्र में कहा गया है जिस घर में जितनी साफ सफाई होती है वहाँ पर माता लक्ष्मी का वास होता है। वास्तुशास्त्र में घर के हर कोने का विशेष ध्यान महत्व होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार माता लक्ष्मी उसी घर में पधारती हैं जिस घर में उनके स्थान के लिए साफ सफाई रखी जाती हो। माना जाता है कि देवी लक्ष्मी जी को साफ सफाई और उजाला बहुत पसंद है। जो घर साफ सुथरा रहता है उसी घर में माता लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए घर की साफ सफाई पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर के कुछ हिस्से ऐसे होते हैं जिन्हें बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसी कोने में माता लक्ष्मी का निवास होता है। इस कोने की सफाई न रखने से आपके घर में कंगाली आ सकती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के ईशान कोण को सबसे अहम माना गया है। इसे देवताओं का विशेष स्थान माना गया है। घर के किचन और पूजा घर इसी दिशा में बनाए जाते हैं। धनतेरस और दीपावली के दिन ईशान कोण की अच्छे से सफाई की जाती है। घर के ईशान कोण में कोई भी फालतू चीज़ ना रखें। माना जाता है कि घर का ईशान कोण साफ सुथरा हो तो माता लक्ष्मी और भगवान कुबेर उस घर में सदा ही सुख और समृद्धि बरसाते हैं। घर का दूसरा सबसे अहम हिस्सा होता है ब्रह्म स्थान। ब्रह्म स्थान घर के बीच का हिस्सा होता है। घर के इस हिस्से को हमेशा खुला और हवादार रखना चाहिए। ब्रह्म स्थान से भारी फर्नीचर हटा दें और कोई भी फालतू चीज़ ना रखें। घर की सफाई में घर की पूर्व दिशा का विशेष ध्यान रखें। घर में सकारात्मक ऊर्जा इसी दिशा से आती है, इसलिए घर की पूर्व दिशा को हर दिन साफ कर लेना चाहिए। घर की इन जगहों को साफ सुथरा रखने से घर में माता लक्ष्मी का वास होता है। दोस्तों, इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए।
अगर आप इन दिशाओं को ध्यान रखेंगे तो माता लक्ष्मी आपके घर में अवश्य ही प्रवेश करेंगे। पूर्व दिशा में रखें एक कलश। दोस्तों, हमेशा अक्सर आपने देखा हो घर में लड़ाई झगड़े होने शुरू हो जाते हैं। पति पत्नी के बीच बहुत ज़्यादा अनबन होती है, कलेश रोजाना का नियम बन जाता है, घर में पैसा नहीं रुक पाता। तो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अवश्य घर में आपके में कोई ना कोई दोष है। जिस घर में ये दोष हो उस घर में से माता लक्ष्मी सदा के लिए चली जाती हैं, नाराज हो जाती हैं। हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। जिन लोगों पर माँ की कृपा बनी रहती है उनके जीवन में कभी भी धन्य दान की कमी नहीं होती। ऐसे में देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए हर कोई प्रयास करता है। धर्मशास्त्रों में भी माना गया है कि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर करके व्यक्ति अपने जीवन की आर्थिक समस्याओं से छुटकारा पा जाता है। झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। मान्यता है कि जिस घर में साफ सफाई होती है माँ लक्ष्मी माँ सदा ही निवास करती हैं, लेकिन रात के समय झाड़ू नहीं लगानी चाहिए और ना ही घर का कूड़ा कचरा बाहर डालें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मान्यता है कि ऐसा करने से घर की लक्ष्मी चली जाती है और इससे घर में सुख समृद्धि की कमी हो जाती है। माँ लक्ष्मी को सफ़ेद खाने की चीज़ों का भोग लगाना शुभ माना गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रात के समय दूध को छोड़कर किसी भी सफ़ेद चीज़ के सेवन से माँ लक्ष्मी नाराज हो सकती हैं। ऐसे में दही का सेवन भी रात्रि में ठीक नहीं माना जाता। रात्रि में इन चीज़ों का सेवन करने से बचना चाहिए। सूरज ढलने के बाद खट्टी चीज़ें, दूध, नमक और हल्दी आदि का दान करने से माँ लक्ष्मी रूठ सकती हैं और आपको आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में शाम के समय ऐसी चीज़ों का दान करने से बचना चाहिए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। मैंने आपको विस्तार से बताया है किन किन बातों का ध्यान रखें। साथ ही किचन में बनने वाली पहली रोटी गौ माता के लिए निकालें और गौ माता को रोटी खिला करके आनी चाहिए। इससे घर में सदा ही सुख और समृद्धि बनी रहती है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में श्री महालक्ष्मी नमः जरूर लिखें।